आज मैं आपके साथ एक बहुत ही ज्यादा पॉपुलर कंसीलर फाउंडेशन की रिव्यू करने वाली हूँ यह है इंसाइट मेकप एसेंशेल्स के कंसीलर फाउंडेशन अगर आपको फाउंडेशन से ज्यादा कवरेच चाहिए बट फाउंडेशन जैसा फेक लुक नहीं चाहिए स्किन लाइक फिनिश चाहिए तो यह प्रड़क्त आपके लिए बेस्ट है वीडियो की इंट्रो से ही आपको बता चल गया है कि इस वीडियो में मैं इंसाइट कंसीलर फाउंडेशन की करेक्ट अप्लिकेशन मेथड इसके ओल सिक्स शेड्स की स्वाचेश और आपकी स्किन टोन अनडर टोन के अकॉर्डिंग कौन सा शेड आपके लिए बेस्ट है यह सब आपको बताऊंगी तो इस वीडियो को लास तक देखते रहना और अगर यह वीडियो आपको अच्छा इंसाइड कंसीलर मेकप इस टाइब के कार्डबोड बॉक्स में आता है जो कि ब्लैक कलर का है जहां पर आपको मेंशन मिलेगा के यह डामतोलोजिकली टेस्टेड है सो आप कोई भी स्किन टाइप आइमें नॉर्मल ओईली ड्राइ सेंसिटिव इसी पे भी आप इसको अप बढ़ेगा 260 रूपीज और यह कंसीलर फाउंडिशन आपको इस टाइप के प्लास्टिक ट्यूब में मिलेगा जिसमें एक सिल्वर कैप लगा हुआ है इस प्रड़क का शेल्फ लाइफ है टू यहर्स इस अ क्रूल्टी फ्री पारबन फ्री प्रड़क्ट तो आप समझ ही लिक्वीड ही नहीं है इसलिए इसका कवरेज भी बहुत ही अच्छा है मैं आपको दिखाती हूँ यह मेरा एक चोटा सा स्कार है जो रिसंटली जल गया था मेरा हाथ देखिए कितने अच्छे से इसने हाइड कर दिया है यह प्रॉपर अप्लिकेशन के लिए पहले अपने टोनर यूज़ कर सकते हैं स्किन को अच्छे से मॉश्यराइग करने के बार इस इस इलट फाउंडेशन को अपलाई करें आप चाहे तो प्राइमर भी यूज़ कर सकते हैं बैट मैंने यूज नहीं किया है क्योंकि यह प्रॉब्लम प्रॉबलम एरिए को अच्छे से कवर क रही हूं इस concealer से this concealer foundation provides buildable coverage तो आप इसको अच्छी से छोटा-चोटा amount लेकर इसको apply कर सकते हैं और इसको build up कर सकते हैं जैसे मैं कर रही हूं एक बार में आपको बहुत ज्यादा concealer foundation नहीं लेना है छोटा-चोटा amount लेना है और इसको blend करते जाना है मैं यहाँ पर जो यह नमबर 3 यह प्रॉपर एप्लीकेशन मेद़ड के बाद मैं आपको बताऊंगे कि आपके स्किन टोन नानो टोन पर कौन सा शेड अच्छे से जाएगा फैस पर इसको अपलाई करने के बार मैं आई लीट के ऊपर भी इसको ही अपलाई करूंगी क्योंकि आज मैं आई बेस के लिए ये concealer foundation ही यूज कर रही हूँ application process हो गया है complete अभी मैं आपको दिखाती हूँ inside concealer foundation कि इतना flawless look देता है close up देखिए अभी inside concealer foundation को set करने के लिए मैं यूज करें हूँ inside HD loose finishing powder इसका शेयर नमबर है 11 light अगर आपकी face skin tone के साथ neutral undertone है तो आप 11 light यूज कर सकते हैं ये कुछ इस तरह के packaging और puff के साथ आता है प्रॉपर application के लिए मैंने यहां पे एक fluffy powder brush ले लिया है आप भी ऐसे ही powder brush से apply करें इस powder का बहुत ही small amount मैंने लिया है और मैं अपने अंदर राइस, face, nose, chin area, forehead area सब जगा पर इसको apply करके पूरे inside concealer foundation को set कर रही हूँ फेस को अच्छे से set करने के बाद ये कुछ इस तरह का दिख रहा है इसको मैं अपने face पर पाच घंटे तक छोड़ दिया था वीडियो की पहले ही आपने देख लिया है कि वो कैसा लग रहा था और ये जो आप दिख रहे हैं ये तीन घंटे बाद वाला face है देखिए कितना flawless दिख रहा है कोई भी touch up नहीं किया है मैंने अब मैं आपको दिखाती हूँ shades and swatches inside concealer foundation एक indian brand है तो इसलिए इसके सारे 6 shades indian skin tone के लिए ही बना है तो जो पहला shade है वो है one cream natural और ये अगर आपका light skin tone है उसके साथ warm और yellow undertone है तो आप इसको use कर सकते हैं ये सारे के सारे shades मैं आपको natural light में दिखा रही हूँ ताके आपको पता चले कि ये originally दिखते कैसे है तो ये है shade no.1 अब चलते है shade no.2 की तरफ ये है shade no.2 जिसका नाम है soft honey अगर आपकी light to medium skin के साथ pink undertone है तो आप use करें no.2 soft honey the next shade is no.3 creamy beige अगर आपकी skin tone मेरी जैसे light to medium है और उसके साथ आपका yellow undertone या फिर yellow dominant neutral undertone है तो आप no.3 यूज़ करें 4th shade is beige matte अगर आपका skin tone है medium और उसके साथ pink undertone है तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं 5th shade is golden fair अगर आपका skin tone है medium dark और उसके साथ अपका yellow undertone है तो आप इस shade को use कर सकते हैं अगर आपको आपके undertone के बारे में कुछ नहीं पता है तो आप eye button में दिये गए हुए video को देख सकते हैं वहां से आपको आपका undertone पता चल जाएगा 6th shade is warm beige अगर आपका skin tone है dark और उसके साथ अपका yellow और warm undertone है तो आप इस shade को use कर सकते हैं तो यह थे inside concealer foundation के 6 shades अब मैं आपको दिखाती हूँ मेरा final look तो यह है इसका 8 hours बाद का effect तो देखिए आपको दो प्रड़क्ट यूज़ कर लिया है तो मुझे कमें सेक्षिन में जरूर बताए कि आपको inside concealer foundation कैसा लगा आप रगुलर्ली इसको office या फिर college time पे यूज़ कर सकते हैं so I hope यह वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा है please do comment like and share आज के लिए बस इतना ही thanks for watching the whole video good bye